Cerebral palsy CP disorders का एक ऐसा ग्रुप है जो किसी व्यक्ति की बैलेंस और posture को maintain करने और बनाए रखने की एबिलिटी को इफेक्ट करता है। CP बचपन में होने वाले मोस्ट कॉमन मोटर डिसेबिलिटी है। Cerebral means having to do with the brain and palsy means weakness और problems with using the muscles. ये पाया गया है कि Global population के 10% में विभिन्न कारणों से किसी न किसी रूप में ये डिसेबिलिटी है। भारत में ये पॉपुलेशन का 3.8% है। नियरली 15 से 20% physical disabled children are affected by cerebral palsy. CP का प्रेवलेंस प्रति 1000 लाइव बर्थ्स पर 1.5 से 2.5 की रेंज में है। बर्थ एस्फिक्सिया विशेष रूप से लंबे समय तक CP के लिए रिस्क को बढ़ाता है, लगभग 10% केसेस में। In a majority of these cases, CP is due to unknown etiologies, CNS infections, meningoencephalitis, hyperbilirubinemia, severe accidents, and head trauma are among the recognized causes of CP. Medicircle में हम World Cerebral Palsy Day series का आयोजन कर रहे हैं to spread awareness about the challenges and difficulties these people face. Society should not stigmatize the condition and accept who they are. Hello, नमस्कार, मैं हूं अपराजिता मेहरा और आज इस पहल में हम बात करने जा रहे हैं Dr Surendra Khosya जी से। Dr Surendra Khosya जयपुर के इटर्नल मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल में कंसल्टेंट न्यूरोलॉजिस्ट हैं। आपके एरिया ऑफ इंटरेस्ट हैं मूवमेंट डिसऑर्डर्स, हेडेक, स्ट्रोक और neuro rehabilitation. He has also won Best Resident Award in Government Medical College, Kota. He has also won second prize in Newcon Quiz 2015. His expertise lies in electroencephalography EEG and electromyography EMG, polysomnography, PSG or sleep study, critical care in neurology, thrombolysis in stroke, neurorehabilitation, administering Botox injections, epilepsy, movement disorder, dementia and behavior. Welcome to Medicircle, Dr. Surendra Khosya. ये हमारा सौभाग्य है कि आज हम आपके साथ जुड़ रहे हैं। नमस्कार सर, कैसे हैं आप?
नमस्कार, बस ठीक है, आप बताइए।
मैं भी बढ़िया हूँ। तो सर, सबसे पहले इंटरव्यू के पहले प्रश्न की तरफ फटाफट बढ़ती हूँ। तो मेरा पहला प्रश्न आपसे है सर कि सेरेब्रल पाल्सी के एक्चुअली कॉजेस क्या होते हैं?
या अगर आप इसके बारे में कुछ एलैबोरेट करना चाहें कि ये होती क्या है और इसके क्या कारण होते हैं, तो प्लीज बताएं।
देखो, जैसा कि आपने बताया कि cerebral palsy it's means a group of disorder, कि एक ये डिसऑर्डर का ग्रुप है जिसमें कि पेशेंट्स या बच्चे जो भी सेरेब्रल पाल्सी से अफेक्टेड होते हैं उनको डिफिकल्टी होती है मेंटेन करने में, बैलेंस करने में, पोस्चर को मेंटेन करने में, मांसपेशी को यूज करने में और अपनी रूटीन एक्टिविटी को यूज करने में। आपने जैसे एलोबरेट किया कि सेरिब्रम का मतलब होता है ब्रेन, पाल्सी का मतलब होता है वीकनेस और difficulty in using the muscles, मांसपेशी को यूज नहीं कर पा रहे हैं या उनकी वीकनेस है। तो सेरेब्रल पाल्सी जो प्रेजेंट करती है जनरली जो होते हैं, जैसा कि आपने बताया कि ज्यादातर में कारण पता नहीं होते हैं, अननोन होता है। 90% लोगों में, मोस्ट ऑफ the patients में पता नहीं होता कि सेरेब्रल पाल्सी क्यों हुई है, बट इसके कुछ रिस्क फैक्टर हैं। उन रिस्क फैक्टर जो भी अगर एक्सपोज हो उन रिस्क फैक्टर के लिए तो उनका रिस्क ऑफ सेरेब्रल पाल्सी आगे होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। सेरेब्रल पाल्सी जो अफेक्ट होता है वो जब बच्चा या शिशु जब पेट में होता है उसको हम बोलते हैं प्रीनेटल स्टेट।
जी।
प्रीनेटल स्टेट में अगर किसी प्रकार की कोई इंजरी हो, डेवलपिंग जो ब्रेन है उसकी कोई इंजरी हो, उसकी वजह से हो सकती है।
हम्म। हम्म।
नेटल पीरियड में उसको इंजरी हो ब्रेन को, या उसका डेवलपमेंट पूरा नहीं हो, या डेवलपमेंट में कोई दिक्कत हो, उसकी वजह से सेरेब्रल पाल्सी इफेक्ट हो सकती है। या ड्यूरिंग डिलीवरी, डिलीवरी के समय किसी भी बच्चे को या जब डिलीवरी होती है उस समय, या किसी माताओं को इन्फेक्शन हो किसी प्रकार का, उस समय अगर मान लो मिकोनियम एस्पिरेट कर जाए, बच्चा गंदा पानी निकल जाए, या पेशेंट का प्रोलोंग डिलीवरी हो जाए, कि प्रोलोंग पेशेंट को लेबर स्टेट प्रोलोंग हो जाए, जिसकी वजह से पेशेंट का बर्थ एस्फिक्सिया के कारण इंक्रीज हो जाते हैं, रिस्क बढ़ जाती है।
जी।
इसमें कोड नेक के अराउंड हो सकती है। बच्चा पैदा होते ही रोए नहीं या लेट रोए। अगर बच्चा पैदा होते ही लेट रोता है तो लंग्स का जो काम होता है शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाना, अगर वो डिले कराई करता है तो लंग एक्सपेंड नहीं होते हैं, तो ऑक्सीजनेट नहीं हो पाता है ब्लड, और ब्रेन को सप्लाई नहीं मिलती है कुछ टाइम के लिए ऑक्सीजन की। अगर साफ ब्लड की या ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं मिलती है तो उसकी वजह से ब्रेन का नुकसान हो जाता है, क्योंकि ब्रेन उस समय सबसे ज्यादा प्रोन है, तो सेरेब्रल कॉर्टेक्स का नुकसान हो गया, तो उसकी वजह से पेशेंट को डिसेबल रह सकता है आगे जाके। तो ये उसके ड्यूरिंग डिलीवरी हो गया। एंड आफ्टर डिलीवरी या विद इन 28 डेज, जन्म से 28 डेज तक जो भी होते हैं वो भी एक तरह से नेटल पीरियड में ही आते हैं।
जी। जी।
उसके बाद में इनिशियल 2 ईयर तक बच्चों को किसी भी प्रकार का ब्रेन इन्फेक्शन हो, जिसमें मेनिंजाइटिस हो सकता है, मेनिंगोएन्सेफेलाइटिस हो सकता है, हाइपोग्लाइसीमिया हो सकता है, पेशेंट का या बच्चे का ब्लड शुगर कम हो जाए, किसी प्रकार का ट्रॉमा हो जाए, फॉल हो जाए, या कहीं से गिर जाए, या किसी प्रकार की हेड इंजरी हो जाए, या कुछ न्यूरोमेटाबॉलिक डिसऑर्डर होते हैं कि जैसे हाइपरअमोनीमिया है, यूरिया साइकिल डिसऑर्डर्स हैं, लिपिड स्टोरेज डिसऑर्डर्स हैं, पेशेंट को माइटोकॉन्ड्रियल डिसऑर्डर्स हैं, जिसमें कि डेवलपिंग ब्रेन को एनर्जी चाहिए और एडिक्वेट एनर्जी नहीं मिल पा रही है, या टॉक्सिन का एक्सपोजर हो गया, वो कुछ भी हो सकता है। किसी प्रकार का न्यूरोमेटाबॉलिक डिसऑर्डर हो गया, या किसी को फीवर जॉन्डिस हो जाए तो वो ब्रेन में चला जाता है, जिसको हम कर्निक्टरस बोलते हैं, जिसकी वजह से परमानेंट डैमेज हो जाता है। तो वो परमानेंट डैमेज ब्रेन के जिस हिस्से को इन्वॉल्व करता है उस हिस्से के फंक्शन चले जाते हैं।
राइट।
ज्यादातर लोगों में हमने देखा है सेरेब्रल पाल्सी में, CP में, कि एक तरफ का हाथ या पैर काम नहीं करता, या आवाज में बदलाव होती है, या आवाज का डेवलपमेंट नहीं होता है, या डिले डेवलपमेंट होता है। डिले डेवलपमेंट किसी भी फॉर्म में हो सकता है। मोटर डेवलपमेंट डिले हो गया, लैंग्वेज डेवलपमेंट डिले हो गया, या ग्रोथ या ग्लोबल डेवलपमेंट डिले हो गया। ग्लोबल डेवलपमेंट डिले में सारा हो गया, मोटर भी हो गया आपका, सेंसरी भी हो गया आपका, कॉग्निशन भी हो गया आपका, बिहेवियर या सोशल भी हो गया। अगर किसी पेशेंट का ग्लोबल डेवलपमेंट डिले है तो वो भी एक सेरेब्रल पाल्सी के अंदर आता है। जब बच्चा या बेबी पैदा होता है तो उस समय भी उनमें हम कुछ साइन देखते हैं कि वास्तव में इसको सेरेब्रल पाल्सी के लिए रिस्क है या नहीं है। पहला तो हो गया रिस्क फैक्टर, प्रीनेटल, पोस्टनेटल और ड्यूरिंग इन्फेंसी पीरियड हो गया।
जी हाँ जी,
उसके बाद में होता है कि जब डिलीवरी हुई उस समय बेबी का अपीयरेंस कैसा था, कि अगर बेबी का अपीयरेंस है कि फ्लोपी बेबी है, बिल्कुल लूज है, तो वो रिस्क होता है कि पेशेंट को may be suffer from any some neurological disorder which may lead to the cerebral palsy.
बिल्कुल
या पेशेंट जैसे डिलीवर हुआ तो उसके बाद में कुछ समय बाद, जैसे महीने, 2 महीने, 3 महीने तक अगर वो बेड में लेटे हुए हैं, टाइट हाथ को क्लोज किए हुए हैं, या ज्यादातर मुट्ठी को बंद रखते हैं, या एक हाथ या पैर इनको बाहर की तरफ लेटा हुआ है, या फ्लैफिड है, तो ये आगे जाके सेरेब्रल पाल्सी की तरफ इंडिकेट करते हैं। या कोई भी बच्चा इनिशियली 1 ईयर में अगर वो प्रीडोमिनेंट हैंडेडनेस शो करे कि ओनली वो राइट हैंड को यूज कर रहा है, प्रीडोमिनेंटली लेफ्ट हैंड को यूज कर रहे हैं, तो वो भी एक हार्ड साइन होता है कि मे बी ये सेरेब्रल पाल्सी सफर है। जो हमें अर्ली साइन बोलते हैं कि सेरेब्रल पाल्सी है या नहीं है, उनके हार्ड साइन होते हैं कि अगर हैंडेडनेस आ गई है विद इन 1 ईयर में, राइट या लेफ्ट हैंड को प्रीडोमिनेंटली यूज कर रहे हैं, एक हाथ या पैर को कम मूव कर रहा है, या अपने मुट्ठी को बंद करके रखता है बच्चा ज्यादा, तो वो एक अर्ली साइन हो सकता है सेरेब्रल पाल्सी का। तो और सेरेब्रल पाल्सी के बारे में जैसे आपने बताया कि हमें कोज बहुत ज्यादा पता नहीं होते हैं, कोज में मल्टीफैक्टोरियल इलनेस है, वो मदर से रिलेटेड हो सकते हैं, खुद के ब्रेन के डेवलपमेंट के रिलेटेड हो सकते हैं, या एनवायरनमेंट के टॉक्सिन से, एनवायरनमेंट का जो एक्सपोजर है, टॉक्सिन जो है एनवायरनमेंट से, पोल्यूशन हो सकता है उसमें, अपना वाटर हो सकता है, या एनवायरनमेंट का जो सराउंडिंग में एयर पोल्यूशन है, वो सब चीजें कंट्रीब्यूट करती है सेरेब्रल पाल्सी को।
जी।
ये मल्टीफैक्टोरियल इलनेस है। सेरेब्रल पाल्सी 5 to 10% में हेरिडिटरी होती है कि जो भी अगर रिस्क फैक्टर है तो वो प्रोन करते हैं कि अगर मान लो फैमिली हिस्ट्री है तो नेक्स्ट बेबी में सेरेब्रल पाल्सी होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। ये एक हेरिडिटरी इलनेस नहीं है, किंतु रिस्क फैक्टर है, डेवलपमेंट या नेक्स्ट जो भी बच्चा होगा उसमें चांसेस हैं कि सेरेब्रल पाल्सी अफेक्ट हो सकती है। नए नेक्स्ट बेबी में सेरेब्रल पाल्सी के चांसेस को इंक्रीज करती है अगर आपको पहला बेबी सेरेब्रल पाल्सी के साथ है।
डॉक्टर साहब बिल्कुल, मेरा अगला सवाल ही आपसे यही था कि क्या CP life threatening है और ये हेरिडिटी होती है जैसा कि नॉर्मली लोगों ने सुना है, तो अभी आपने जैसे जवाब दिया इसका पहले से ही। जी हाँ बताइए।
हाँ, सेरेब्रल पाल्सी लाइफ थ्रेटनिंग नहीं है। सेरेब्रल पाल्सी एक स्टेटिक एन्सेफेलोपैथी है। स्टेटिक एन्सेफेलोपैथी मींस पेशेंट को जो डेफिसिट हुआ वो ओवर the period समय के साथ इंप्रूव होगा, उसका लैंग्वेज भी इंप्रूव होगा, मोटर पावर भी उसका इंप्रूव होगा, जो सेंसरी symptoms हैं, सेंसरी की कंप्लेन है वो भी इंप्रूव होंगी, और थोड़ा कॉग्निशन या बिहेवियर या सोशल जो बिहेवियर है वो भी इंप्रूव होगा, और एक स्टेटिक रहेगा। या तो ओवर the period थोड़ा इंप्रूव होगा या पेशेंट को स्टेटिक रहेगा। हम जनरली इसके लिए टर्म यूज करते हैं static encephalopathy. Non progressive illness है, लाइफ थ्रेटनिंग नहीं है। सेरेब्रल पाल्सी खुद लाइफ थ्रेटनिंग नहीं है, पर किसी को भी अगर सेरेब्रल पाल्सी है, वो बच्चा है, एडल्ट है या कोई भी सफरर है जो सेरेब्रल पाल्सी से, तो वो उसके लिए एक लाइफ लॉन्ग कंडीशन है, उसी के साथ उसको जिंदगी जीनी है। तो कुछ उसकी लिमिटेशन होती है कि वो अपने हाथ पैर को पूरा यूज नहीं कर पा रहा, चीजों को कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा, स्पीच में डिसार्थरिया है, या कुछ पेशेंट में इसके साथ में सुनने की दिक्कत हो सकती है, देखने की दिक्कत हो सकती है, या इसके अलावा पेशेंट को दिक्कत हो सकती है उसके साथ एसोसिएट और कुछ दूसरे इलनेस है जो जैसे डिफिकल्टी इन डिग्लूटेशन है, पेशेंट को अपना लार या सीक्रेशन को मैनेज नहीं कर पा रहा तो ड्रूलिंग होता रहेगा साइड से, या पेशेंट खाना खाएगा तो उसको बार बार कफिंग होगा, डिस्फेजिया होगा, या निमोनिया के चांसेस बढ़ जाते हैं।
जी
It's not the life threatening disease, static encephalopathy, non progressive and improve in the most of the patient with the time, but remain life long.
ji, okay Okay okay. और हेरिडिटी वाला जो पॉइंट आपने बोला था ये,
हाँ, जैसे हेरिडिटरी की हमने बात की, ये पर से ऐसा कोई हेरिडिटरी ऐसा कोई जीन म्यूटेशन नहीं है डेफिनेटिव कि अपन बोलेंगे कि इसका ये म्यूटेशन हुआ तो उसका सेरेब्रल पाल्सी के चांसेस ज्यादा है, ऐसा नहीं है। पर कुछ मेटाबॉलिक और कुछ न्यूरोमेटाबॉलिक और कुछ म्यूटेशन और कुछ फैमिली हिस्ट्री अगर है तो रिस्क और उनके लिए प्रोन करती है कि आपका नेक्स्ट बेबी, और या रिस्क रहती है कि आपके बेबी में सेरेब्रल पाल्सी होने के चांसेस 5 to 10% होते हैं। 90% में हमें अननोन कोज होते हैं, हमें पता नहीं होता, मल्टीफैक्टोरियल इलनेस।
ऑलराइट, बहुत ही एक्सप्लेन करके आपने आंसर हमें समझाया है। तो सर ये जो बीमारी, अब जितने इसके आपने कारण बताए हमें और किस तरीके से ये लाइफ थ्रेटनिंग बिल्कुल नहीं है, लेकिन हाँ इसके चांसेस हैं कि आगे ये जा सकती है अगले बच्चे में। तो क्या CP के लिए कोई किसी प्रकार के ट्रीटमेंट ऑप्शंस अवेलेबल है हम लोग के पास क्या?
नहीं, सबसे पहले तो यह है कि सेरेब्रल पाल्सी को हम प्रिवेंट कर सकते हैं। हाँ जी, जैसे कि हमने बात की कि सेरेब्रल पाल्सी के लिए सबसे बड़े रिस्क फैक्टर होते हैं या प्रोन किन में होती है।
जी सर।
सेरेब्रल पाल्सी के जैसे रिस्क फैक्टर होते हैं कि बेबी का वेट कम है ड्यूरिंग the, सबसे पहले जब डिलीवरी होती है, लो बर्थ वेट बेबी है, या मल्टीपल प्रेगनेंसी है, मल्टीपल प्रेगनेंसी मतलब डबलेट है, ट्रिपलेट है, तो रिस्क सेरेब्रल पाल्सी के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। या जब शिशु गर्भ में है उस समय अगर फीमेल्स को कोई इन्फेक्शन हो जाए तो उसकी वजह से चांसेस बढ़ जाते हैं सेरेब्रल पाल्सी के, जिसमें मोस्ट कॉमन है टॉर्च इन्फेक्शन। तो हम इन चीजों को प्रिवेंट कर सकते हैं इम्यूनाइज करके मदर को, जिन चीजों के इम्यूनाइज कर सकते हैं। दूसरा होता है कि पेशेंट का जब प्रेग्नेंट फीमेल है तो उसका एडिक्वेट एंटीनेटल केयर हो, उनका अच्छा वेट हो, न्यूट्रिशन का पूरा ध्यान रखा जाए। किसी प्रकार के इन्फेक्शन के लिए अगर time to time follow up होगा तो इन्फेक्शन के चांसेस कम रहेंगे।
और ड्यूरिंग डिलीवरी सबसे बड़ा जो डायलेमा है भारत में कि प्रेगनेंसी हो गई, डिलीवरी के टाइम में उनका एक वो रहता है कि हमें डिले करना है प्रेगनेंसी या तो फिर लेबर प्रोलोंग हो रहा है। तो एक मिथ है कि अगर पेशेंट को बोला गया है कि आपको सिजेरियन करवाना है या आपको रिस्क है ड्यूरिंग डिलीवरी, तो लोग सोचते हैं कि नहीं हमें अभी वेट करना है। तो एक इस धारणा को हमें दूर करना है कि अगर आपने डिलीवरी को डिले किया या लेबर को प्रोलोंग किया या डिफिकल्ट लेबर रहा तो चांसेज हैं कि सेरेब्रल पाल्सी के चांसेस 10 गुना ज्यादा बढ़ जाएंगे। तो हमें ये लोगों को अवेयर करना है कि रिस्क ऑफ सेरेब्रल पाल्सी को आप कम कर सकते हो, सेफ लेबर, लेबर को आपको प्रोलोंग नहीं करना है, वेल ऑक्यूपाइड सेंटर पे अच्छी जगह पे आपको बेबी डिलीवर करवाना चाहिए।
जी। हम्म।
डिलीवरी के बाद में भी हमें गाँव में देखा है कि बेबी को घूंटी देने का, जिसको बोलते हैं हिंदी में साधारण भाषा में बोलते हैं घूंटी देना या पहली फीड देना, तो वो शहद, हाँ घूंटी पिलाते हैं, तो उसमें जनरली वो शहद पिला देते हैं।
गुट्टी गुट्टी पिलाते हैं। जी।
तो शहद तो एक सबसे बड़ा मीडियम है, कल्चर मीडिया है इन्फेक्शन के लिए, उसकी वजह से बेबी को इन्फेक्शन होने के चांसेस हैं, डायरिया हो सकता है। तो डायरिया होगा तो पेशेंट बच्चे को न्यूट्रिशन में लूज मोशन हो सकते हैं, हाइपोग्लाइसीमिया हो सकता है या किसी प्रकार के ब्रेन इन्फेक्शन के लिए प्रोन कर सकता है। तो हमें इन चीजों के लिए अवेयर करना है कि जस्ट जो डिलीवरी के जस्ट बाद बेबी जब पैदा होगी उसके बाद घूंटी के जो ट्रेंड है उसके लिए लोगों को अवेयर करना चाहिए कि ठीक नहीं है, क्योंकि इसको अवॉइड करना चाहिए, रिस्क ऑफ इन्फेक्शन बढ़ा रहा है।
यस। जी। हम्म। जी।
उसके बाद में जब हो गया तो उसके बाद में सबसे कॉमन होता है हाइपोथायरॉयडिज्म, जिसके लिए कोई स्क्रीनिंग अभी तक हमारे देश में ऐसा कोई प्रोटोकॉल नहीं है कि बेबी डिलीवर हुआ उसके बाद में स्क्रीनिंग हो कि हाइपोथायरॉयडिज्म है या नहीं। तो एक हाइपोथायरॉयडिज्म एक ऐसा प्रिवेंटेबल डिजीज है जिसको कि हम पेशेंट को मेंटली रिटार्ड होने से बचा सकते हैं बेबी को। तो ये डेफिनेटली होना चाहिए और मैंडेटरी होना चाहिए कि हर बेबी का आफ्टर डिलीवरी थायराइड कम से कम TSH test हो, ब्लड शुगर और TSH ये बेसिक टेस्ट है, ये 100% होने चाहिए।
जी।
इसके बाद माओ को, बहनों को और जो भी फैमिली मेंबर्स हैं उनको अवेयर होना चाहिए कि क्या क्या हार्ड साइन होते हैं सेरेब्रल पाल्सी के लिए। उन सेरेब्रल पाल्सी हार्ड साइन उनको समझाना चाहिए कि अगर कोई डेवलपमेंटल डिले है, किसी प्रकार का पोस्चरिंग है कि जैसे जैसे में सीजरिंग होती है या परसिस्टेंट टोनिक नेक पोस्चरिंग है या कोई हैंडेडनेस है, तो हार्ड साइन है, अर्ली साइन है सेरेब्रल पाल्सी के लिए, जिसको वो डिटेक्ट करें और अपने पेशेंट से मिले टाइम पे। अगर मिले अर्ली, अगर इनिशिएशन स्टार्ट होगा तो उसका लॉन्ग टर्म रिजल्ट अच्छे होंगे। अब रहती है बात ट्रीटमेंट की। पर से ऐसा कोई ट्रीटमेंट है, हम ये नहीं बोल सकते कि ये ट्रीटमेंट आप दिया ये 100% क्योर हो जाएगा, बट विथ ट्रीटमेंट और with therapy we can increase patient की जो डिसेबलिंग कंडीशन उसको कम कर सकते हैं, उसकी इंडिपेंडेंस के चांस को हम प्रोलोंग कर सकते हैं और वो अपने एक नॉर्मल लाइफ जी सकता है और अपने कलीग जो उसके पीयर ग्रुप है, जैसे स्कूलिंग का ध्यान रखें, वो उनके साथ मिले, उनके साथ रहे, उन्हें लोनलीनेस फील होना चाहिए।
हाँ जी, जी, बिल्कुल
डेवलपमेंट, सोशल डेवलपमेंट और बिहेवियर डेवलपमेंट और कॉग्निटिव डेवलपमेंट जब वो अपने एज समकक्ष एज ग्रुप के साथ या पीयर ग्रुप के साथ वो खेलेगा, उनके साथ स्कूल जाएगा, उनके साथ घूमेगा, तो ही बच्चों का अच्छा डेवलपमेंट होगा। तो उसके लिए जो ट्रीटमेंट है उसमें सबसे पहले आता है थेरेपी। किसी भी प्रकार की स्पास्टिसिटी है, जनरली दो प्रकार की सेरेब्रल पाल्सी होती है, एक तो स्पास्टिक होता है और एक फ्लोपी बेबी होता है। तो फिर अल्टीमेटली जाके स्पास्टिसिटी में चेंज हो जाते हैं। स्पास्टिसिटी कम करने में हेल्प होगी फिजियोथेरेपी और कुछ मेडिसिन का। इसीलिए जैसे ऑक्यूपेशनल थेरेपी होती है, ऑक्यूपेशनल थेरेपी उनको खेलने में मदद करेगी, स्कूल में जाने में मदद करेगी, उनकी रूटीन एक्टिविटी को मेंटेन करने में मदद करेगी कि वो अपने आप खाना खाएं इंडिपेंडेंटली, अपने आप अपना इसका वो उनका ध्यान रख पाए, अपनी हाइजीन का ध्यान रख पाए, थेरेपी हेल्प करेगी। अगर किसी को स्पीच थेरेपी की प्रॉब्लम है, स्पीच की प्रॉब्लम है, डिसार्थ्रिया या स्पीच का प्रॉब्लम है, तो स्पीच थेरेपी के साथ में ये चीजें हम इंप्रूव कर सकते हैं। ऐसे कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी, अगर किसी प्रकार की बिहेवियर प्रॉब्लम है, विद बिहेवियर थेरेपी हम उसको इंप्रूव कर सकते हैं। तो ट्रीटमेंट पार्ट में सबसे पहले कॉग्निटिव है, बिहेवियर है। ट्रीटमेंट पार्ट में सबसे पहले रिकॉग्नाइज करना है, उसके बाद में फिजियोथेरेपी है, थेरेपी है, स्पीच थेरेपी है एंड कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी है, और एक फैमिली को सपोर्ट देना है।
जी।
होते हैं मेंबर हैं और बाकी जो फैमिली मेंबर है और बाकी सिबलिंग्स हैं वो सबसे ज्यादा अफेक्ट होता है सेरेब्रल पाल्सी के साथ में। फैमिली में एक चाइल्ड है तो उनको अवेयर करना है, सोसाइटी को अवेयर करना है कि एक डिसेबलिंग कंडीशन है, नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं, बट आपको का सपोर्ट करना है और विद सपोर्ट के साथ में ये अपनी लाइफ को नॉर्मल लाइफ की तरह जी सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है अवेयरनेस में सोसाइटी का अवेयरनेस, और सोसाइटी का जो एक बिहेवियर देखने का नजरिया है उसको बदलने के लिए हमको लोगों को अवेयर करना होगा।
सर, बहुत ही ज़्यादा कमाल की आपने जानकारी आज दी है और इस इंटरव्यू के माध्यम से जितने भी लोग medicircle के माध्यम से आज इस इंटरव्यू को देख रहे होंगे तो उन्हें बहुत सारी ऐसी जानकारी आपने दी है जो समय रहते बहुत कुछ बदलाव ला सकती है ऐसे किसी भी बच्चे के साथ। तो मेरा आपसे एक और अंतिम प्रश्न है कि CP वाला ये जो व्यक्ति है वो क्या किसी प्रकार के इक्विपमेंट एड्स या किसी चीज का उपयोग करके अपने आसपास या दूसरों के साथ कम्युनिकेट करने के लिए कर सकता है क्या?
हाँ, अगर किसी में कम्युनिकेशन का इशू है तो आजकल जैसे कीबोर्ड आते हैं, सिंपल कीबोर्ड आते हैं, वर्ड वाले कीबोर्ड आते हैं, उनके साथ में यूज कर सकता है। या जैसे किसी को हियरिंग का इश्यू है तो हियरिंग एड हो गया, विजन का इश्यू है तो विजन के लिए गोगल्स हो गए, विजन के लिए उनके वो हो गया, कोक्लियर इम्प्लांट हो गए। इन सब चीजों के साथ में हियरिंग, विजन और हमें डिफिकल्टी इन वॉकिंग, और पेशेंट को स्पास्टिसिटी है, पेशेंट का टोन ज्यादा है, तो उसके लिए एड्स आते हैं जिनकी वजह से वो अपना नॉर्मल रूटीन मेंटेन कर सकते हैं, रूटीन एक्टिविटी को मेंटेन कर सकते हैं। तो डेफिनेटली वो हेल्पफुल होते हैं सेरेब्रल पाल्सी के लिए। सेरेब्रल पाल्सी में हमें रूटीन उसका इजी करने के लिए जो भी हेल्प करनी है वो विथ थेरेपी और विथ एड्स वो हम बहुत हद तक कर सकते हैं। 80 to 90% patient cerebral palsy के अगर उनका एडिक्वेटली ट्रेनिंग दी 3 ईयर की एज से तो अपने नॉर्मल रूटीन को जी सकते हैं, आराम से जी सकते हैं विदाउट एनी डिपेंडेंसी।
चलिए, बहुत बड़ी आपने होप और उम्मीद जगाई है लोगों के मन में कि अगर किसी बच्चे को या किसी व्यक्ति को CP है तो व्यक्ति अपनी इस डिसेबिलिटी के साथ भी एक स्वाभाविक नॉर्मल जीवन जी सकता है। और बस मतलब हमें जरूरत है कि हम खुद जागरूक हों और समय रहते इस पर एक्शन ले सकें और इसके साथ ही जिंदगी भर, जीवन पर्यंत उसके साथ एक सपोर्ट सिस्टम के तौर पे अगर उसका परिवार और आसपास के समाज में ये जागरूकता हो, ऐसे व्यक्तियों को कैसे हैंडल करना है, तो शायद उनका जीवन काफी आसान हो सकता है। तो आज आपने इतनी काम की बातें हमें जो बताई हैं, इस अच्छी जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब हमारे इस शो में आने के लिए। और मैं पूरी medicircle की टीम की ओर से आपको धन्यवाद देना चाहती हूँ। It was really a pleasure having you here today. Thank you so much doctor.
Thank you.